येरे बच्चों, आज हम लोग जो है, जेस में, इतिहास में सबसे इंपॉर्टन जो टापिक है, अठारसनताओन की क्रान, पर्थम सुतनताज संग्राम जिसको कहा जाता है, उस पर हम लोग आज जो है, चर्चा करेंगे, ठीक है, देखें, ओके, अठारसनताओन की क्रान, देखें, इसको पर्थम सुतनता संग्राम कहा जाता है, पर्थम सुतनता संग्राम, क्यों कहा जाता है, इसको पर्थम सुतनता संग्राम, क्योंकि भारतियों ने पहली बार, अंग्रेजों के दो स्पूर्ण सासन ब्योस्ता से मुक्ति प्राप्ट करने का प्रयास क्या था, सुतनतर होने का प्रयास क्या था, बिटी सासर के दोरां और जो है ये ठीक हाने काणों से ये सफल नहीं हो पाया लेकिन ये क्रांती जो है इसके पढ़ाम भविस में ये दिखाई पढ़ा कि हम लोग भारच छोड़ां दोलन इसी के प्रेजित हो करके किये और तीन साल के लगतार प्रयास के बाद जो है हम कौरांति का अर्थ होता है कि अमूल चूल परिवर्तन अठार्थ पूरी तरस से बदला हो जाना अच्छाईया पूरी तरस से इतनी बुराईया जो अमूल बदल जाए कि पहश्चाना मुश्किल हो जाए वो किसी भी छित्म हो सकता है क्रांती जो है समाजिक परिवर्थम में हुआ है समाजिक धार्मिक शेतों में हुआ है धार्मिक रांत आर्थिक शेतों में हुआ है आर्थिक रांत वो किसी भी शेत में क्रांती हो सकती है तो क्रांती का जो है यहां अर्थ हुआ कि बरतमान बेवस्था या वीचार मे परिवर्तन लाने के लिए जो कारी किये जाते हैं उसे करांति कहा जाता है और करांति समाजिक, धार्मिक, आर्थिक, राजितिक कुछ भी हो सकती है किसी भी शित्म हो सकती है समाजिक करांति समाजिक शित्म बदलावाने के की गई अब भारत तो 200 का ऐसा देशा है जिसमें हर प्रकार की करांति होई है, समाजिक, धार्मिक, आर्थिक, राजितिक, लेकिन 18 संताउन की करांति जो है, राजनितिक करांति है, यह ध्यान रिखेगा, क्यों राजितिक करांति है, क्योंकि सासन व्योस्था में बदलाव लाने के लिखेगे थी, राजितिक करांति है, राजि अर्का में रायतिकुरानत हुई थी 1776 में फ्रांस में राइनी क्रांत हुई 1789 में भारत की राइनी की गई थी उसे ज़ेखें जो सासका थी ध्यार रखेगा ब्रीटिन की सासका बिक्तोरिया का सासर था उस समय महरानी बिक्तोरिया का सासर था और उस समय बिक्तोरिया का सासर था पामस्टन पधा मत्मी थे पामस्टन थे सेनापती उसमें जो है शेनापती एंसन थे एंसन इस सेनापती थे और उस समय अठार संतावन में जो भारत में गवर्णर जनल थे ततकालीन उस समय थे लाड कैनिग ध्यान रिखे गवर्णर जनल भारत में गवर्णर जनल गवर्ण तो यह चीजे आप देखेंगे कि यह क्रांति के दौरान जो ततकालीन जहें यह ब्यवस्था थी और क्रांति हुई क्रांति के होने के क्रांति के और क्रांति के इसलिए क्रांति के कारण जो है पिछले सव वर्षों के अंग्रीजों के जो कार्य थे, जो समाज कारण, नहां रखेगा क्रान्ति के प्रमुख कारण, क्रान्ति के प्रमुख कारण, प्रमुख कारण, कौन थे, समाजी कारण, ये समाजी कारण है, समाजी कारण, समाजी कारण, धार्मी कारण, आर्थी कारण राजिती कारण ये अंग्रेजों के पिछले 100 वर्सों में जो किया गया था ये कारण से दिए समाजी कारण क्या था अंग्रेजों ने उस ततकाली समाज में जो बुराईया ब्याप्त थी उसको रोकने के लिए कानूर बनाया ये अलग बात है कि ततकाली भारत समासुधारकों के कहने सुन ने किया था येसे लाड विलेंब बैंटिंग ने राजाराम महराय के कहने से सत्री पर्था पर परत्यबन लगाया जो लगभव 1400 वरसों से भारत में चली आ रहे थी उसको उन्होंने परत्यबन हित कर दिया लाड कैनिंग ने इसो चन्छ बिद् बहुत खराब लग रहा था, कि अंग्रीज हमारे समाजिक व्योस्था में दखन्दाजी दे रहे हैं, तो ध्यान रिखेगा, इसमें सती पर्था, सबसे प्रमुकान था, सती पर्था, पर प्रतिबंध, प्रतिबंध, और बिध्वा बिवा, बिवा के लिए कानुद, किली कानुद बनाए गया, यह है, एक समाजी कान था कि भारतियों को बहुत खराब लगा, इसके अलावा, जो है, आर्थ्धारमी कान थे, कि भारतियों को ज loud चो जो है, इसाई धर्म सविकार करने के लिए, हिंदु-मुस्लिम धर्म छोड़कर करके, इसाई धर्म सविकार कर ये तरह तरह के लालच देते थी, 1813 के जो एक्ट पारिश किया गया था, उसमें भी धर्म परचार करने के अंग्रेजों को ये अधिकार मिल गया था, इसलिए भारत में जो है इसाई धर्म के लोग जो है बढ़ावा देने के लिए कारे हो रहे थे, इसाई धर्म का परचार, इसाई धर्म के परचार, परचार हो रहा था, और हिंदू के साथ जो है, जो सेना में विथे, उसलिए भेद्भ होता था, उनके माथे पर तिलक लगाने पर प्रतिबंधित कर दिया गया था, जिसके कार्ण जो है, बेलोर में, 1806 में सैनिकुन बिद्रो किया था, धर्म के धर्म कार्ण थे, इसके अलावा आर्थी कार्ण क्या थे, कि बिसम परिशितियों में बाल हागे, सुखा पड़ गया, उसके बावजूद भी, वो कहते थे, भारतिक किसानों से लगान चाहें जैसे हो, लाकर दोख, जबरन लगान शोलते थे, और जो है, सैनिक जो है थे, उनको कम वेतन देते थे, अंग्रिये सैनिकों को जादा देते थे, भारति सैनिकों को कम देते थे, भेदभाव करते थे, समाने कारी के लिए समान वेतन नहीं देते थे, भारति सिपाहियों का प्रोमोसर भी नहीं होता था, और जो है, वहीं से रिटार हो जाते थे, जबकि सबसे बड़ी जो बात थी वो ये थी कि विशंप परिशितियों में लगान जबरन वसुल करना भारतियों के लिए न देने पर उनको घर कुरकी कर लेना मारने पिटना ये बहुत बड़ा काण सिधुआ था ये आर्थी काण जबरन लगान वसुलना ध्यान रखेंगा जबरन लगान वसुलना और समान पद पर कारिक करने के लिए समान वेतन देना एक भारतकों के अंग्रेजों के उदिश से था लाड मेकाले के अठारो सो पैंटिस के सिक्षा नित्का कि भारतियों को केवल उतना ही पढ़ाओ कि वो केवल जो है चप्रासी क्रक सिपाही बन सके इतना ईस दियान रखेगा जो है कि समान पद के लिए के लिए समान वेतन न देना एक भारतियों को मने गुशय कत्रुआ रहा था और सबसे प्रमुकान था राइंतीग कारण में धियान रखेगा कि योग के होते हुए भारतियों को महतुन पदोपनिकती नहीं कि जाती थि लाट जल होजी ने हड़प नित के अंतरगात बहुत से राजाओं के संपत को हडप लिया था जो दतक पुत्र थे जिसे नाना साफ थे बाजी राव दित्री के पुत्र थे दतक पुत्र उनको उनकी संपत हडप लिया वेगम हज़त महलखनों के उनके दतक पुत्र को वारिस माले से दरोजी ने इंकार कर दिया। अवध हर पंजाब को दोस्पूर्ण सारसन ब्युस्था के धार पर उनको बिटिस समराज सामिल कर लिया। यह भारतियों को मने गुशा हो रहा था। उसी तरलाड ब्रेजली ने साहिक संचलाया यह कारण जो है यह सबसे बढ़ा कारण हुए कि समराज बिष्टार के के समराज बिष्टार के निति, हडपनित, हडपनित, साहिक संदि यह सब कारण सिध हुए थे। जो क्राण यह सब जितने कारण थे, जितना कारण था, यह सब क्या था, भारतियों के मन में धिरी-धिर गुशा इकत्र कर रहा था। और ये बारूद के धेर को तयार कर दिया था ये धेर तयार हो गया था और इस धेर में चिंगारी का कारी जो किया वो तत्कालिन करन था जो चर्बी उक्तकार्तूस प्रियोग करने के लिए तत्कालिन करन तत्कालिन करन तत्कालिन करन क्या था चर्बी उक्तकार्तूस भारती प्रियोग करने के लिए मजबूर करना ये तत्काली कार्ण से दुगा जो बारूद के धेर में ये चिंगारी का कार किया और विश्फोट हो गया तो ये ध्यान के का ये कार्ण जीतने थे ये करांति के लिए सब उतरदाई थे अब नेक्स बात में पढ़ेंगे कि करांति की प्रमुख घटनाए क्या क्या घटी थे तो देखे यहाँ पर करांति प्रमुख घटनाए यहाँ पर देखेंगे आप प्रमुख घटनाएं प्रमुख घटनाएं प्रमुख घटनाएं में क्या हुआ कि चर्विक्त कार्थूस का बिरोध सबसे पहले बैर्यपुर में आपके 34 साइने बटालियन थी और उसका नित्यत मंगल पांडे कर रहे थे उनके नित्यत में असपस्ट साइनिकों ने मना कर दिया हम कार्टूस का प्रिवल नहीं करेंगे तो अंग्रेजों ने मंगल पांडे को आरेश कर लिया और उनके पिटाई की गए जिसे गुशा करके उन्होंने अपने दिकारी को जनरल बाग की गोली से हत्या कर दिया था मंगल पांडे को आरेश किया गया और उनको 29 मार्ज को आरेश करनी के बाद 8परेल को फांसी देदी गे मंगल पांडे परथम भारती थे जिरहें फांसी दी गई थी ध्यान रखेगा परथम भारती थे ध्यान के गा ये ऍगेंसर कर दो देखें, प्रमुग हटना है, बैरेकपुर में, बैरेकपुर में, जो है, मंगल पांडे को, मंगल पांडे को, जो है, आठ अप्रे, 18 संटाउन को फांसी दे दीगे, दीगई, दीगई थी, इसके प्रतकरिया में, ध्यान लखेगा, इसके प्रतकरिया में, मेरट के जो साइनिक थे, प्रतकरिया में, मेरट के सिपाही, जो ब्रिटिश से नाम थे, मिरट के साइनिक जो है अंग्रीजों से बदला लेने के लिए उन्हों निक्षे किया कि हम लोग दिल्ली चलेंगे और अंग्रीजी सासन ब्युस्थाव खाल फेकेंगे इसलिए मेरट के साइनिक जो है ये प्लान बनाये थे कि 31 माई को डिल्ली पहुचकर अंग्रीजी सासन व्योस्था समाप कर रहिया जाएगा अंग्रीजों के सासन सासन व्योस्था समाप किया जाएगा समाप किया जाएगा किया जाएगा लेकिन मेरट के सिपाही जो है 29 आइनिक पटलिन थी इतने गूसे में थे कि 10 माई को वो डिल्ली चल दिये अब 12 माई को दिली पहुँच करके जहें दिली पधिकार स्थापित कर लिए लाल किले पर बहादूसा जफ़र को भारत का समराण खोशित करके उनके ज़ंडे फारा दे तो यहां ध्यान केगा समाप किया जायगा लेकिन 10 माई को ही 10 माई को को मेरट से मेरट से क्रान की प्रारंब हो गई क्रान की प्रारंब प्रारंब होई प्रारंब होई थी और 12 माई को सबसे महत्पूर दिन है 12 माई को दिली पर जो है क्रान की कारियों का अधिकार कभ्या कर लिये थे कभ्या कर लिये थे और एक कई सितंबर तक ध्यार रखेगा एक कई सितंबर तक दिली पर जार कता रहा एक कई सितंबर को पुनह अंग्रेजों ने अंग्रेजों ने डिली पर धिकार किया अपना अधिकार स्थापिक कर लिया अपना अधिकार स्थापिक किया अब देखी समझने की बात है कि डिली के बाज़य क्रांट की घटनाय अन्यस्थानों पर सुरू हो गई बेगम हर्दमाल ने चार जून को लखनों में नितुत किया और क्रांती हुई नाना साहब ने पांच जून को कानपूर में किया जिनको धंदूपन्त भी कहा जाता है उनके सहयोगी उनके सेना पति थे तत्या टोपे जिनको राम चिन पांदूरं कहा जाता है पांच जून को ही जहांसी किरानी लच्वी बाई ने जिनको छविली कहा जाता है जहांसी में क्रांट किया और ग्वालियर में भी उन्होंने बड़े बहादूरिस अंग्रीजों का मोतोर जबाब देते हुए युद्ध कर रही थे लिए कि दुरभागे था उनका कि उनके घुड़े का पैर कीचन फस गया और अंग्रेजों उनको मार दिया था लेकिन उनके जो सहयोगी थे रामचन उन्होंने अंग्रेजों को डेट बाड़ी जहांसी करानी को नहीं प्राप्त करने दिया और वही पर उनको जड़ा दिया था प्राज भी जहांसी करानी की समादी ग्वालियन है जहांपन की मिर्थ होई थी दिया रखेगा तो क्रांत की घटाएं प्रार्म हो गई लखनव में लखनव में चार जोन को धिया रखेगा चार जोन को बेगम हजरत महल के नितुत में कानपूर में पांच जुन को नाना साप के नितुत में के नितुत में और जहांसी में जहांसी में भी पांच जुन को होई जहांसी में यहन करांति की घटना खटीत हुई इस पर देखेंगे कि इलाफबाद में 21 जुन को लियाखका तरिक दित्यूत में आंगेज्चों को बहुत प्रसान केंगें और सबसे जधाद प्रसान कें थे आपके ज़गिश्पूर के नाना सहाब थे लेकिंगें आंगेज्चों को पकड़ी पाये थे जिन्दा भूत प्रयास केंगें लेकिन वो पकण ही पाएं, तो और लग्ष, क्या है जगदीश्पुर में, जगदीश्पुर में कुवर सिंग, कुवर सिंग, कुवर सिंग, फैजाबाद में, मौलवी, अहमदुल्ला, मौलवी अहमदुल्ला ने अंग्रेजों को बहुत परसान किया, क्योंकि अंग्रेजों ने इनको बंदी बनाने में स्वयोग करने वाले को 50 हरुपे की नाम राशिभोशिप किया था, इन्होंने अंद्रेजों कितना प्रसांग क्या था करांतिकारी करांति के परचार परसार के लिए एक दूसरे से जब मिलते थे तो कमल के फोल और रोटी चपाती भेट करते थे ये करांति का प्रतीक बन गया था ध्यारके का करांति का प्रतीक क्रांट का प्रतीक बन गया था क्या बना था प्रतीक बन गया था क्रांट का प्रतीक प्रतीक था कमल के फूल कमल के लाल फूल लाल फूल और रोटी चपाती ये क्रांत का प्रतीक बन गया था क्रांत कारी एक दूसरे को भेट करते थे क्यों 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 कि हम कमल की फूल के तरह तभी खिलेंगे जब हमारी रोटी सुरक्षित रहे गे इसका तात्परिय था और एक दूसरे को भेट करते थे तो क्रांट की घटनाई चलती लेकिं अंग्रेजों ने अपनी सैने बल के बदवला, सैने छमता के बदवला क्योंकि उनके पास करननील, हडसन, हिरसन, रेनार्ड जैसे योग्य सेनापती थे जिनके बदवला उन्होंने क्रांट का दमन करने में सफल हो गए क्योंकि भारत की जो क्रांट कारी थे, इनमें एक जूता नहीं थे, एक निश्ची तुदेश नहीं था क्रांट की समय से पहले प्रार्म हो गई, क्रांट की कारण के बहुट से कार्म थे असफलता की तो जो हे ध्यान रिखेगा असफलता की कार्म असफल्ता, असफल्ता की कार्म की थे? समय से पूरु प्रारम होना, निश्चि समय समय से पूरु पूरु प्रारम होना, 21 में डेट खा गया था, 10 में को प्रारम हो गया, यह संपूर्ण भारत में नहीं फैलना, कुछ भारतियों द्वारा अंग्रेजों का साथ देना, सहयो करना जैसे सन्धीया परिवार के और लाड कैनिम ने कहा था, यदि सन्धीया परिवार हमरा सहयो न किया होता, अंपलों का बुरियाologies विस्तबंद गया होता इतना सहयो किये थे तो ये क्रांट के बिफल होने के बहुत से कांट थे सबसे महत्मूर जो कांट था इसमें योग्य नितुत करता का भाव क्योंकि बहादूसा जफ़र अंतिमुगल समराथ इनको क्रांटकारियों ने भारत का समराथ घोसित किया था वो ठेक से नितुत नहीं कर पाए। इस movement कांट था योग्य नितुत करता का भाव इसमें कांट का आभाव कांट का अभाव होना होना ये सबसे बड़ा कांट था इसमें पॉर्टनस जो बात की इरी भादूसा जफ़र ठीक से नितुत की होते तो क्रांट का पड़ाम कुछ हो रहा होता है फिर भी क्रांट भीफल होगी ठीक बात है लेकिन इसके पड़ाम दिर्कालिक से दुए बस पड़ाम में क्या था जो है देख रही है क्रांट के पड़ाम क्रांट के पड़ाम क्या हुए भाई सबसे महत्मुल बात थी क्रांट के परडाम या प्रभाव क्या हुए जह है कि 1859 के धिनियम के द्वारा इस्ट इंडिया कंपनी के अब सासन व्योसा समाप्त कर दी गए इस्ट इंडिया कंपनी के सासन व्योसा समाप्त समाप्त लाड कैनिंग कैनिंग को को वैसराय घोसित किया गया वैसराय वैसराय घोसित किया गया घोसित किया गया किया गया नेश्ट बात क्या हुई कि समराज भिस्तार समराज भिस्तार और धर्म परिवर्तन कराने की निटी त्याग दिये समाप्ट और यहें आर्थिक सोशन तथा फूट डालो तथा राज करो की निटी प्रारंब और लाक्ष इसमें है कि यहें सैनिक छम्ता में कटाउती की गई करते हुए एक सबंधे साथ के अनुपात को एक सबंधे दो के अनुपात कर दिया गया अनुपात किया गया किया गया एक आंग्रेज पर दो भारती साइनिक यह अनुपात था यह ध्यान रिखेगा तो यह चीजे आपको देखना है बच्चों जो है कि क्रांटी जो है कितना महत्पूर्टी मार्डन हिस्ति में और अठार संताओं के क्रांटी को बीडी सावरकर महोदे ने परथम सुतना सग्राप कहा था नहीं था फिर भी इसके पड़ाम महत्पूर्ट थे पहली बार भारतियों अंगरीजों के जो है सामने आग से मिलाकराम मिला करके बात करने का प्रयास किया था था थैंक्यों बहुत धन्यवाद ओके